हाय गाइस, आज हम लोग देखेंगे कि जेंगो प्रोजेक्ट को आप docker container में कैसे रन कर सकते हैं। क्या वजह होगी docker container में रन करने की, मतलब अपने सिस्टम में क्यों ना रन करें हम लोग और docker container में क्यों रन करेंगे। इसके पीछे बहुत सारी वजह हो सकती है, जिसमें से कुछ मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि आप किसी के साथ अपना प्रोजेक्ट शेयर करना चाहते हैं, लेकिन आप चाहते हैं कि वर्जन कॉन्फ्लिक्ट ना हो, जिसकी वजह से उसको कंटेनराइज करके फिर आप शेयर करेंगे docker के थ्रू, तो वह एक रीज़न हो सकता है। दूसरा रीज़न हो सकता है, दूसरा रीज़न ये हो सकता है कि कोई आप अपना विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम में जेंगो का कोई प्रोजेक्ट बना रहे हैं और उसमें कोई एक ऐसा पैकेज है जो कि विंडोज़ को सपोर्ट नहीं करता, लिनक्स को या यूनिक्स को सपोर्ट करता है, उस केस में वह विंडोज़ पे आपका चलेगा नहीं, तो ये प्रोजेक्ट आपका आगे बढ़ नहीं पाएगा। उस केस में आप एक docker सेटअप करके और फिर अपने प्रोजेक्ट को docker के थ्रू रन करेंगे और वहाँ पर आप अपने उस पैकेज को जो कि लिनक्स सपोर्टेड है या फिर यूनिक्स सपोर्टेड है उसको आप ईजिली इंस्टॉल कर पाएंगे। जैसे जेंगो क्रॉन टैब होता है वो विंडोज़ पे चलता नहीं है, अगर वो क्रॉन जॉब क्रिएट करना है, शेड्यूल करना है कोई टास्क, उसका यूज़, उस पैकेज का यूज़ करके, तो विंडोज़ पे नहीं हो पाता है। तो उसके लिए हमें या तो यूबुंटू चाहिए होता है या फिर आप मैक में चले जाते हैं। तो वैसा ना करके विंडोज़ में ही रहना है तो आप docker सेटअप कर सकते हैं और फिर उसमें अपना काम कर सकते हैं। ये कुछ रीज़न है और बहुत सारे रीज़न है। आजकल एक आप इन्वायरमेंट सेपरेट करना चाहते हैं, हर एक प्रोजेक्ट का docker कंटेनराइज करके रखना चाहते हैं, वर्जन स्पेसिफिक हो इसीलिए, तो उसके लिए भी आप docker का इस्तेमाल करते हैं। तो मैं यहाँ पर आपको एक एग्जिस्टिंग प्रोजेक्ट है जिसको docker पे रन करना दिख-, दिखाऊंगा। अब इसके लिए आपको जेंगो पहले से पता होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर हम लोग प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट क्रिएट करना और ऐप क्रिएट करना ये सब नहीं देखेंगे, क्योंकि वो आपको पहले से पता होगा। दूसरी चीज़ आपको पता होनी चाहिए docker, कि docker पे कैसे काम करते हैं, docker compose फाइल क्या होता है, dockerfile क्या होता है, docker वॉल्यूम क्या होता है, docker नेटवर्किंग क्या होता है, कंटेनर कैसे एक दूसरे से कम्युनिकेट करते हैं, ये सारी चीज़ आपको पता होनी चाहिए। अगर आपको नहीं पता है तो आपको मेरे चैनल में आना है और SUBSCRIBE करना है। सबसे पहले प्लेलिस्ट वाले टैब में आना है और यहाँ पर आपको मिलेगा docker का एक प्लेलिस्ट, देखिए ये वाली प्लेलिस्ट है, तो इस प्लेलिस्ट को ओपन करना है और यहाँ से आप docker के बारे में संपूर्ण जानकारी ले सकते हैं। इवन मैंने यहाँ रिएक्ट जेएस डेवलपमेंट docker का भी बताया हुआ है। तो ये जो भी आप देख रहे हैं ये जेंगो डेवलपमेंट के लिए, ये प्रोडक्शन के लिए नहीं है, because यहाँ पर हम लोग इंजन एक्स वगैरह सेटअप नहीं करेंगे, ये सिर्फ डेवलपमेंट के लिए, डेवलपमेंट सर्वर पर ही हमारा ये रन करेगा। ओके, सो इसको करते हैं क्लोज। और जेंगो भी आपको मिल जाएगा, अगर आपको जेंगो नहीं पता है, आप जेंगो सीखना चाहते हैं तो जेंगो का प्लेलिस्ट आपको यहीं कहीं मिल जाएगा, आप उसको सर्च करके सीख सकते हैं। तो इसको भी क्लोज कर देता हूँ। docker डाउनलोड आपको करना पड़ेगा, डाउनलोड और इंस्टॉल करना पड़ेगा। इसके लिए आपको प्रोडक्ट में जाना है, docker, docker डेस्कटॉप में क्लिक करना है और यहाँ पर डाउनलोड फॉर विंडोज़ यहाँ पर क्लिक कीजिएगा। अगर विंडोज़ है तो, लिनक्स है तो यहाँ, मैक है तो इनमें से कोई एक, तो इसमें क्लिक करेंगे और ये डाउनलोड हो जाएगा। फिर इंस्टॉल करने का तरीका बिल्कुल सिंपल से है, आप वो प्लेलिस्ट देखिएगा, वहाँ पर मैंने बताया हुआ है। ओके, सो docker इसको क्लोज कर देते हैं और I think इसके भी कोई काम नहीं, इसको भी क्लोज करते हैं और आते हैं कोडिंग वाले पार्ट। तो कोडिंग मैंने करके रखा हुआ है क्योंकि इस शुरू से देखने की आवश्यकता नहीं, एग्जिस्टिंग प्रोजेक्ट है हमारा। हमने एक प्रोजेक्ट बनाया, प्रोजेक्ट का नाम है docker Django setup.
ये इनर प्रोजेक्ट फोल्डर है जिस पे सेटिंग्स डॉट फ़ाइल पे आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा एक एप्लीकेशन ब्लॉग नाम का हमने सेटअप किया। देखिए ब्लॉग नाम का ऐप है हमारा। उसके बाद और यहाँ कुछ भी नहीं है। इसके नीचे अगर आप आते हैं तो यहाँ आपको कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा, बस एक सिंपल से एप्लीकेशन हमने क्रिएट किया है। Then इसमें और कुछ नहीं है, इसको हटाइए। एप्लीकेशन में हमने क्या किया, ऐप जो हमने क्रिएट किया Python manage dot P Y start app blog, उसमें हमने सिर्फ मॉडल एक क्रिएट किया है, क्योंकि मैं आपको डेटाबेस भी दिखाऊंगा कि MySQL के साथ कैसे आप इसको कनेक्ट करते हैं। जब आप docker container बनाएंगे तो MySQL भी हम लोग सेटअप करेंगे। आप इसी तरीके से PostgreSQL setup कर सकते हैं, MongoDB setup कर सकते हैं। SQLite के लिए कोई अलग कॉन्फ़िगरेशन करने की आवश्यकता नहीं है, इसीलिए SQLite को मैंने यहाँ पर एलिमिनेट करके MySQL setup किया है। यहाँ पर मॉडल बनाया है मैंने एक, ताकि मैं आपको डेटाबेस दिखा सकूँ। तो मॉडल से फिर पोस्ट, पोस्ट मॉडल है हमारा, इसमें टाइटल, स्लग और क्रिएटेड ऑन फील्ड्स हैं, बस सिंपल सा है। इसको करते हैं क्लोज और इसको ये दिखे इसलिए हमने इसको admin dot P Y file में भी इसको लिख दिया हुआ है। इतना ही है, व्यू में कुछ नहीं है, व्यू व्यूज़ वगैरह बाकी सारे फाइल्स खाली हैं, मतलब एज it is जैसे बने बनते हैं बिल्कुल वैसे ही है। हमने वर्चुअल भी बनाकर इसको किया हुआ है और साथ में रिक्वायरमेंट डॉट टेक्स्ट फाइल भी हमने यहाँ पर जनरेट कर दिया है। आप देख सकते हैं कि Django, Django decouple, because हम लोग डॉट एन भी यूज़ कर रहे हैं, इसी वजह से MySQL client install किया हुआ है और ये सच इंस्टॉल किया, रिक्वायरमेंट डॉट टेक्स्ट फाइल आपको दिख रहा है। MySQL के लिए हमने यहाँ पर सेटअप किया होगा, अगर आपको मैं दिखाऊं डेटाबेस में, डेटाबेस में हमने यहाँ पर MySQL setup किया हुआ है। डेटाबेस में पहले ये SQLite 3 का होता है बाय डिफॉल्ट, बट हमने यहाँ पर MySQL का किया, देख देख लीजिए इंजन है, नेम हमने कॉन्फिग से लिया हुआ है। तो यहाँ पर इसको इंस्टॉल करने के बाद पाइथन डीकप Django डीकपल को इंस्टॉल करने के बाद आप सेटिंग डॉट फाइल में पहले इसको इंपोर्ट करते हैं यहाँ पर फ्रॉम डीकपल कॉन्फिग, और फिर कॉन्फिग करके आपका जो इन्वायरमेंट वेरिएबल का नाम होता है वो आप यहाँ पर लिखते हैं, जैसे कॉन्फिग डी बी नेम, ये आपको यहाँ पर दिख जाएगा। देखिए डी बी नेम, तो न्यू, न्यू डी बी हमारा चला जाएगा और न्यू डी बी पे हमारा सब कुछ रहेगा। उसी तरीके से D B user, D B pass है, डी बी होस्ट है, डी बी पोर्ट है, D B user, D B pass, D B host और डी बी पोर्ट। अभी आपको दिख रहा होगा कि डी बी होस्ट में हमने लोकल होस्ट ना लिख के MySQL underscore D B लिखा है। ये इसलिए लिखा है because हम लोग जो कंटेनर में क्रिएट करेंगे वहाँ पर जो हमारा सर्विस नेम रहेगा MySQL के लिए वो रहेगा MySQL underscore D B, तो वही आपको यहाँ पर लिखना होता है। मैं आपको दिखाऊंगा Docker वाली फाइल पे वो हमने मेंशन किया हुआ है। तो ये बेसिक सेटअप है, बाकी ये ऑप्शन सेट ऑप्शनल सेटअप है, आप यहाँ पे इसको लिखिए वरना नहीं लिखेंगे तो भी चलेगा। सो ये बेसिक सेटअप हमने कर लिया हुआ है डेटाबेस वगैरह के साथ। हमारा एप्लीकेशन अभी विंडोज़ पे चलेगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। आप इसको रन करके मेक माइग्रेशन माइग्रेट करके इसको चला के देख सकते हैं, चलेगा। लेकिन हम लोग इसको Docker पे चलाना चाहते हैं, इस विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम पे ना चला के हम लोग अपने Docker में इसको चलाएंगे, जिसके लिए हमने एक बनाया dockerfile डॉट डेव। आप dockerfile भी नाम रख सकते हैं, डॉट डेव रखा है because ये डेवलपमेंट के लिए इसे डॉट डेव रखा हुआ है। बट इससे होगा ये कि आपको हर जगह ये मेंशन करना पड़ेगा पूरा फाइल नेम, ये ऑटोमेटिकली ये नाम अडॉप्ट नहीं करेगा, ऑप्ट नहीं करेगा। सो, इसमें क्या लिखा है कि फ्रॉम पाइथन लेटेस्ट, हम लोग एक बेस इमेज लेते हैं, कोई भी कंटेनर क्रिएट करते हैं तो एक बेस इमेज लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर पाइथन का लेटेस्ट टैग के साथ ले लिया। ये कहाँ से मिलता है आपको, देखिए आपको जाना है Docker हब में, Docker हब लिख के सर्च कीजिएगा, Docker हब कंटेनर्स यहाँ पर बहुत सारे आपको मिल जाते हैं इमेजेस, जिसमें से मुझे चाहिए पाइथन, because Django run करने के लिए पाइथन इनिशियल है। यहाँ पर पाइथन लिख के सर्च कीजिए और यहाँ पर पाइथन लिखा और देखिए आपको यहाँ पर टैग्स मिल जाते हैं। पाइथन लेटेस्ट ये मैं यूज़ कर रहा हूँ। आप वैसे ये यूज़ नहीं करना, स्पेसिफिक वर्जन स्पेसिफिक हो तो ज़्यादा बेटर होता है, तो आप कोशिश कीजिएगा कि कोई वर्जन स्पेसिफिक हो तो ज़्यादा अच्छा होगा। जैसे अभी जेंगो 5.0.4 चल रहा है, तो 5.0.4 रन करने के लिए I believe कि हमें पाइथन का 3.10 से अबव चाहिए। तो 3.10 मुझे यहाँ पर कहीं लिखा हुआ दिख नहीं रहा, मे बी इसमें होगा, उतना मैंने देखा नहीं है, लेकिन 3.9.19 ही मुझे दिख रहा है यहाँ पर, तो इसलिए मैंने लेटेस्ट वाला ले, ले लिया हुआ है अभी के लिए। लेकिन आप कोशिश कीजिए कि वर्जन स्पेसिफिक हो तो ज़्यादा बेटर होगा। ये हमने बेस इमेज यहाँ पर लिया और इसको हमने यहाँ पर चिपकाया फ्रॉम बेस इमेज। उसके बाद ई एन बी हमने लिखा Python don't write byte code, तो ये बाइट कोड नहीं राइट करेगा। इस तरीके से हमने लिखा पाइथन अनबफर्ड, इसको हमने दिया वन, यानी कि नॉन जीरो वैल्यू दे दिया हुआ है। तो इसका क्या मतलब होता है कि डोंट राइट बाइट कोड, इसका मतलब ये होता है कि ये बाइट कोड राइट नहीं करेगा, यानी कि dot P Y C files जो होते हैं उसको राइट नहीं करेगा। ये आपके फाइल सिस्टम में इनपुट आउटपुट में जो कुछ कॉम्प्लिकेशंस होती हैं या फिर कुछ इश्यूज हो सकती हैं उसको रिड्यूस करता है, इसलिए हमने इसको यहाँ पर वैल्यू दिया। उसी तरीके से पाइथन अनबफर्ड हमने वन दिया हुआ है, इसका मतलब ये होता है कि ये अनबफर्ड मोड पे चलेगा, जो कि ये इंश्योर करेगा कि एस टी डी आउट या फिर S T D R R stream हमारा फ्लश हो जाए इमीडिएटली, जो कि लॉगिंग और डिबगिंग पर्पस में काफ़ी यूजफुल होगा हमारे लिए। ये दो चीज़ें आप जब कंटेनराइज करते हैं, यानी कि Docker पे जब आप काम करते हैं, तो ये दो चीज़ें आप दे सकते हैं, ज़्यादा बेटर होगा। उसके बाद हमने वर्किंग डायरेक्टरी यहाँ पर सेटअप किया कि एक कंटेनर में किस डायरेक्टरी पे कि कौन सा डायरेक्टरी हमारा वर्किंग डायरेक्टरी बनेगा, तो वो हमने बना दिया कि जेंगो आपकी जगह Docker Django setup इस नाम से एक फोल्डर बनेगा कंटेनर के अंदर में, और वह हमारा वर्किंग डायरेक्टरी बनेगा। हमने कॉपी किया रिक्वायरमेंट्स और टेक्स्ट फाइल को, यानी कि इस वाली फाइल को यहाँ जो है इसको हमने ये सोर्स है हमारा, ये सोर्स है और ये डेस्टिनेशन है। तो हम लोग रिक्वायरमेंट्स और टेक्स्ट फाइल को कॉपी कर रहे हैं अपने कंटेनर के अंदर में, Docker Django setup folder के अंदर में हमने कॉपी पेस्ट कर दिया। फिर रन होगा P I P install dash R requirements dot T X T file, ये वाला हमारा रन हो जाएगा, जिससे इसके अंदर में जो भी रिक्वायरमेंट्स है वो सारी हमारी इंस्टॉल हो जाएगी। उसके बाद जो कुछ भी करंट डायरेक्टरी में है, डॉट का मतलब होता है करंट डायरेक्टरी, तो जो कुछ भी करंट डायरेक्टरी में ये पूरा का पूरा कॉपी हो जाएगा हमारे इस कंटेनर के अंदर में, Docker Django setup फोल्डर के अंदर में। इससे ये होता है। ओके, यहाँ तक तो ये हो गया, लेकिन हमें मल्टीपल सर्विसेज रन करनी, जैसे MySQL रन करना है और मैं चाहता हूँ कि MySQL का एक टूल होता है phpmyadmin, अगर आपको पता होगा तो मैं चाहता हूँ कि वह भी हमारा रन करे। तो उसके लिए देखिए इससे आपका पाइथन सेटअप हो जाएगा और आपका प्रोजेक्ट खड़ा हो जाएगा, प्रोजेक्ट आपका रन भी कर सकता है। आपको MySQL service नहीं मिलेगा, लेकिन आपको जेंगो का प्रोजेक्ट खड़ा हो गया और रन हो सकता है। लेकिन मुझे MySQL service चाहिए और phpmyadmin का सर्विस चाहिए, तो उसके लिए हमें अगर मल्टीपल सर्विसेज रन करनी है तो हम लोग आते हैं यहाँ पर मल्टीपल कंटेनर्स आपको एक साथ में रन करने हैं, तो फिर आपको docker compose फाइल क्रिएट करके उसमें कोड लिखना पड़ेगा। तो docker dash compose dot dev dot Y M L इसका एक्सटेंशन होता है, वो हमने लिखा। डॉट वाई एम एल इसका एक्सटेंशन है, dot dev dot Y M L नहीं, याद रखिएगा डॉट वाई एम एल इसका एक्सटेंशन है। ये डॉट डेव मैंने लिखा क्योंकि डेवलपमेंट के लिए इजीली है, लेकिन लेकिन ये ध्यान रहे कि चूँकि आप डिफ़ॉल्ट फाइल नेम नहीं लिख रहे हैं जो कि होता है docker dash compose dot Y M L, यहाँ पर हम लोग docker dash compose dot dev dot Y M L लिख रहे हैं। तो अगर आप डिफ़ॉल्ट फाइल नेम नहीं लिखते हैं तो आपको ये फाइल नेम हर जगह मेंशन करके अपने कमांड्स को रन करना पड़ेगा, जो कि मैं आप अभी मैं आपको दिखाऊंगा। तो सबसे पहले यहाँ पर सर्विसेज, इसके ऊपर हम लोग वर्जन लिखते हैं, बट I think version लिखना अब ऑप्शनल हो गया है। तो सर्विसेज, पहला सर्विस हमारा है MySQL underscore D B, यहाँ पर आप अपनी मर्जी से कोई भी नाम लिख सकते हैं। और यही यहाँ जो हमने नाम लिखा वही हमने यहाँ पर लिखा था डी बी अंडरस्कोर होस्ट करके। अभी यहाँ पर आइए, डी बी अंडरस्कोर होस्ट करके हमने यहाँ पर लिख दिया था ये सर्विस, जो आप जो भी जो भी आप यहाँ लिखेंगे वो आपको यहाँ पर लिखना पड़ेगा। उसके बाद इसका इस कंटेनर का क्या नाम रखना चाहते हैं, तो कोई नाम रखना चाहते हैं तो आप इसको लिखिए, वरना ये डिफ़ॉल्ट नेम लेगा और आप इसको नहीं लिखेंगे इस केस में तो बहुत ही बड़ा सा और अलग सा दिखता है। मैं यहाँ पर कंटेनर का नाम लिख दे रहा हूँ MySQL कॉन, ये कंटेनर का शॉर्ट फॉर्म मैंने लिखा हुआ है। Then image का क्या नाम है, मतलब इमेज कहाँ से ये पुल करेगा, MySQL से, तो MySQL का लेटेस्ट जो भी रहेगा उसको ये पुल करेगा यहीं से Docker हब से, जहाँ से मैंने आपको दिखाया था। यहाँ पर अगर MySQL भी आप सर्च करेंगे MySQL या आप मरिया डी बी चाहें तो वह भी कर सकते हैं। देखिए ये MySQL ये वाली पुल करेगा। टैग्स में आते हैं और MySQL ये पुल कर लेगा। सो MySQL लिखा मतलब MySQL latest आप लिख रहे हैं वहाँ पर, आप चाहें तो वर्जन भी स्पेसिफाई कर सकते हैं अगर आप करना चाहें तो। इसी तरीके से नीचे आते हैं पहले यहाँ पर, उसका देखिए रीस्टार्ट, यानी कि अगर इस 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 पे इस कंटेनर पे कुछ भी होता है तो उसको रीस्टार्ट करने का है। जैसे क्रैश हो गया तो ऑटोमेटिकली रीस्टार्ट कर देना है। ये हमने लिखा पोर्ट, इसका हमने एक्सपोज किया हुआ है थ्री थ्री जीरो सिक्स, इसका जो पोर्ट होता है डिफॉल्ट पोर्ट होता है थ्री थ्री जीरो सिक्स। तो इधर जो लेफ्ट, आप अपने लेफ्ट हैंड साइड पे जो पोर्ट देखते हैं ये पोर्ट होता है होस्ट का पोर्ट, यानी कि आपके इस सिस्टम पे आप इस पोर्ट के थ्रू इस MySQL जो कि कंटेनर के अंदर है उसको एक्सेस कर सकते हैं। और राइट हैंड साइड में जो पोर्ट लिखा है ये कंटेनर के अंदर का पोर्ट होता है। तो ये डिफॉल्ट पोर्ट हमने दे दिया, MySQL का जो डिफॉल्ट पोर्ट होता है वह। देन हम लोग इन्वायरमेंट यहाँ पर देते हैं, इसमें एक कंपलसरी होता है MySQL root password, क्योंकि जब आप ये कंटेनर जब क्रिएट होता है तब ये एक डिफ़ॉल्ट यूज़र क्रिएट करता है जो कि रूट यूज़र होता है, तो उस रूट यूज़र का पासवर्ड देना होता है आपको। तो हमने दे दिया यहाँ पर रूट। इस तरीके से मुझे एक डेटाबेस भी क्रिएट करना है साथ के साथ, बिकॉज हमने यहाँ पर डेटाबेस यहाँ यूज़ किया न्यू डीबी, इसी नाम से एक डेटाबेस भी क्रिएट होना चाहिए, तो वो हमने MySQL database में न्यू डीबी दे दिया हुआ है। और यहाँ पर हमारे यूज़र है राजेश और पासवर्ड है इसका ये, तो वह भी हमें चाहिए होगा, तो एक यूज़र भी क्रिएट कर देना है। एक रूट यूज़र तो होगा ही रूट पासवर्ड के साथ, लेकिन एक और यूज़र भी ये क्रिएट कर देगा राजेश नाम से, जो हमने यहाँ लिखा हुआ, और MySQL password इस पासवर्ड से। आप चाहें तो इसको एक इस ये जो यहाँ पर हार्ड कोड कर दिया हमने, इसको ऐसे करने के बजाय इसका वेरिएबल बना के और फिर इसको लिख सकते हो। वह कैसे करते हो मैंने आपको Docker वाले प्ले स्टोर में बताया, वहाँ से देख सकते हैं। बट यहाँ के लिए यहाँ पर हमने सिंपली इसी को हार्ड कोड कर दिया हुआ है। सो ये इन्वायरमेंट वेरिएबल्स हमारा बन गया।
अब यहाँ पर वॉल्यूम्स होने वॉल्यूम्स का मतलब क्या होता है कि जैसे my S Q L underscore data, तो my S Q L underscore data ये हमारा करंट डायरेक्टरी के अंदर, यानी कि यहाँ जो है, यहाँ पर यहाँ पर एक फोल्डर हमारा बनेगा, जब भी ये रन होगा कंटेनर हमारा बनेगा, यहाँ पर हमारा एक फोल्डर क्रिएट होगा और उस फोल्डर के अंदर में माई एस क्यू एल का जितना भी काम करेंगे हम लोग, चाहे वह अपने प्रोजेक्ट में डेटा इंसर्ट करना हो, डेटा डिलीट करना, जो भी काम होता है वह सारा का सारा हमारा इस होस्ट में आके रहेगा। इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि कभी अगर कंटेनर अगर डिलीट भी हो गया तो भी आपका जो डेटा वो डेटा बना हुआ रहेगा, रिमूव हो गया या फिर स्टॉप करने पे आपका डेटा लॉस हो जाता है। अगर आप वॉल्यूम नहीं लिखते हैं यहाँ पर, जैसे ये ना लिखें तो क्या होगा कि जो भी आप डेटाबेस में काम करेंगे वह काम या फिर वह डेटा आपका आपके कंटेनर का स्टॉप होते ही या फिर कंटेनर के रिमूव करते ही डेटा भी रिमूव हो जाएगा, तो फिर आपका डेटाबेस भी चला जाएगा। तो वैसा ना हो, इसी वजह से हमने इसमें एक वॉल्यूम सेपरेट क्रिएट कर दिया कि ये वाला वॉल्यूम आपको यूज़ करना है और ये डिफ़ॉल्ट कंटेनर के अंदर का पाथ है MySQL का, ये आप देख रहे हो। वही कुछ देर में आपको दिख जाएगा ये MySQL underscore data के अंदर आपको अपना जो डेटाबेस आपने क्रिएट किया न्यू डीबी, वो सारा फोल्डर के रूप में आपको दिख जाएगा यहाँ पर। कुछ देर में आपको दिखा दूंगा। तो ये वॉल्यूम लिखना ज़रूरी है जब आप किसी भी डेटाबेस के साथ काम करते हैं उस वक्त। सो ध्यान रखिएगा ये बात। ये हो गया पहला सर्विस जो भी रिक्वायरमेंट थी वो हमने दे दी। अब दूसरा सर्विस यहाँ पर है phpmyadmin, इसका भी कंटेनर का नाम हमने दे दिया phpmyadmin कॉन, और ये phpmyadmin से अपना इमेज पुल करेगा। यहाँ पर आकर आप देख सकते हैं, अगर आप यहाँ पर लिखेंगे phpmyadmin, enter की प्रेस किया तो ये वाला हम लोग पुल करेंगे। सो इन phpmyadmin ने यहाँ पर लिख दिया हुआ ये वाला। ये यूज़ करने का तरीका यहाँ पर लिखा हुआ रहता है बाई the वे। अगर आप यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर ये docker compose फाइल किस तरीके से बनाना है, इसने मरिया डीबी के साथ दिखाया, बट मैंने आपको MySQL के साथ दिखाया था। ये phpmyadmin यहीं से यहीं से मैंने इसको कॉपी करके लिखा हुआ है। यहाँ पर आपको दिखेगा कि इसने पी एम ए आर्बिट्री का यूज़ किया हुआ है, ये वन दिया हुआ है। इसका मतलब ये होता है कि किसी भी होस्ट से इसको एक्सेस किया जा सकेगा, बट वैसा ना करके हम लोग एक स्पेसिफिक देंगे, दिखाता हूँ मैं। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ रहता है, बाकी और भी जो प्रॉपर्टीज़ आप यूज़ कर सकते हैं वो सब यहाँ पर दिया हुआ रहता है। आप इसको पढ़ेंगे तो आपको यूज़ करना भी आ जाएगा, ऐसा नहीं कि मेरे पर डिपेंडेंट है, ऐसा नहीं। सो phpmyadmin इस ये सर्विस का नाम यहाँ पर हमने दे दिया। फिर कंटेनर नेम यहाँ पर हमने दे दिया phpmyadmin, ये टैग है एक तरीके से इस सर्विस का। इमेज हमने दे दिया phpmyadmin, अभी आपको दिखाया। फिर ये रिस्टार्ट ऑलवेज हमने दिया। पोर्ट ये 80 पोर्ट कंटेनर वाला और 80 80 पोर्ट हमारा इस होस्ट का, तो यहाँ से हम लोग एक्सेस कर पाएंगे phpmyadmin को 80 80 पोर्ट पे। मैं आपको भी दिखाऊंगा जब हम लोग इसको रन करेंगे उसके बाद। इसके इन्वायरमेंट में आपको P M A host MySQL D B, जो हमारे ये जो MySQL जिसको हम लोग एक्सेस करने वाले हैं वो हम लोग यहाँ पर देते हैं। तो इसी को समझ रहेगा कि phpmyadmin को कि इससे किस इसको किससे कनेक्शन बनाना है, क्योंकि phpmyadmin क्या है, phpmyadmin एक टूल है इस MySQL पे काम करने के लिए। तो इसको पता होना चाहिए कि इसको किस MySQL पे काम करना है, तो इस वाले पे काम करना है, वही हमने इसको होस्ट दिया। आप यहाँ पर ये लिखने के बजाय पी एम ए आर्बिट्री इक्वल वन दे सकते हैं, फिर ये किसी भी होस्ट को, किसी भी जो इस तरह के डेटाबेस के सर्विसेज रहेंगे उसको किसी को भी ये एक्सेस कर पाएगा। तो ऐसा ना करके हमने इसमें से स्पेसिफाई कर दिया कि सिर्फ इसी को करेगा। और यहाँ पर MySQL root password हमने रूट दे दिया हुआ है। Then ये डिपेंड करता है MySQL DB पर, यानी कि ये कंटेनर बनेगा अच्छे तरीके से, उसके बाद ये वाला हमारा रन करेगा। ये हमने कह दिया कि ये डिपेंड करता है इस वाले इस वाले सर्विस पे। ओके, सो ये हमारा दूसरा सर्विस था phpmyadmin का, यहाँ पर ये भी समाप्त होता है। अभी तीसरा जो हमारा जेंगो प्रोजेक्ट है अपना खुद का जो हम लोग बना रहे हैं, वह कंटेनर नेम हम लोग यहाँ पर जेंगो कॉन दे देते हैं और इसका इमेज का बस नाम दिया, बट ये इमेज कहीं अभी होस्ट नहीं है, कहीं पुल करके ये लाएगा नहीं, मतलब यहाँ कहीं जेंगो इमेज करेंगे तो ऐसा मिलेगा जैसे phpmyadmin MySQL मिल जाता था पुल करने के लिए, बट इसको ऐसा मिलेगा नहीं। बस ये इसी नाम से हमारा एक इमेज क्रिएट करके देगा जो इमेज आप शेयर कर सकते हैं अगर आपको करना है तो। सो बिल्ड, उसका बिल्ड लिखा, कॉन्टेक्स्ट में करंट ये हमने पाथ दिया हुआ है कि करंट ये वर्किंग करंट वर्किंग डायरेक्टरी जो प्रेजेंट वर्किंग डायरेक्टरी है इसका हमने कॉन्टेक्स्ट दिया। यहाँ से dockerfile कौन सा, docker file डॉट डेव, यानी कि ये वाली फाइल का नाम यहाँ पर मेंशन कर देना है। उसके बाद इसमें भी पोर्ट, जेंगो का प्रोजेक्ट हमारा चलता है 8000 पोर्ट पर, तो ये कंटेनर के अंदर का पोर्ट और ये हमारे होस्ट मशीन का पोर्ट हमने दे दिया। उसके बाद एन वी जो हमारे ये एन वी के सब कुछ है ये हमें ये हमें देना है, तो वही हमने यहाँ पर मेंशन किया हुआ है कि एन वी फाइल और डॉट एन वी फाइल में जो कुछ भी है वह सारा लेके इस कंटेनर को दे देना है, वो हमने लिख दिया हुआ है। तो हमने file container N dot N V file का हमने यूज़ किया। आप चाहें तो इन्वायरमेंट वेरिएबल इस तरीके से इस तरीके से करके लिख भी सकते हैं, यहाँ पर हार्ड कोड कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं तो। फिर आपको इन्वायरमेंट वेरिएबल और ये सारी चीज़ें यहाँ पर मेंशन करनी पड़ेगी, बट वैसा ना करके मैंने फाइल भी आपको यहाँ पर दिखा दिया हुआ है, because आपने ऊपर तो ये देखा ही और ये हमने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है अपने Docker वाले प्लेलिस्ट में। सो ये हो गया N V N V file. अभी वॉल्यूम यहाँ पर हम लोग बता रहे हैं कि डॉट यानी कि करंट जो ये वर्जन जो वर्किंग डायरेक्टरी है ये हमारा इसके साथ मैप हो जाएगा Docker Django setup जो हमने वर्किंग डायरेक्टरी क्रिएट किया कंटेनर के अंदर में, वो हमारा Docker Django setup फोल्डर है वहाँ से, और हमारा जो करंट में अभी जो आप देख रहे हैं ये वर्किंग डायरेक्टरी यहाँ पर डॉट, ये दोनों मैप हो जाएगा। ये वॉल्यूम क्रिएट नहीं करेगा, बस ये दोनों को शेयर कर देगा, यानी कि यहाँ जो काम करेंगे वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा और जो कंटेनर के अंदर काम करेंगे वो आपको अपने अभी इस प्रेजेंट वर्किंग डायरेक्टरी के अंदर मिलेगा। इससे होगा ये कि आप यहाँ पर से अपना कोड लिखेंगे और वह आपके कंटेनर में जाके इफेक्ट करेगा और वहाँ से आपका वह रन करेगा। कोड आप यहाँ लिखेंगे लेकिन रन आप अपने कंटेनर के अंदर करेंगे। इसको एक और तरीके से आप समझ सकते हैं कि ये जो हमारा फाइल है ये ये पाइथन ये जो क्या करेगा बेस इमेज एक तरह का एक लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करेगा, उस पर पाइथन इंस्टॉल करेगा और बाकी सारी सर्विसेज हमारी चलाएगा। तो आप अपना कोड लिख रहे हैं, लिखेंगे आप विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम पे यहाँ पे, बट आपका जो कोड रन करेगा वह रन करेगा इस बेस इमेज के अंदर में, जिसमें कि, कि मिनी मिनी लिनक्स समझ लीजिए कि मिनी लिनक्स होता है। तो विंडोज़ में कोड लिखेंगे लेकिन रन करेंगे लिनक्स पे।
ये होता है, ठीक है। तो इसीलिए ये लिखा जाता है ताकि कोड यहाँ लिखे तो वहाँ पर वो चला जाए, इसके अंदर में चला जाए रन होने के लिए। उसके बाद हमने कमांड लिखा है बेश डैश सी लिखा। ये अगर आप मल्टीपल कमांड्स रन करना चाहते हैं तो आपको ये लिखना पड़ेगा कोड के अंदर में आप एंड इस तरीके से एम्परसेंट एम्परसेंट देकर हर एक हर एक जो भी कमांड होता है उसके बीच में, जैसे हमने Python manage dot P Y make migration किया, उसके बाद Python manage dot P Y migrate करना है, उसके बाद Python manage dot P Y run server और zero dot zero dot zero देकर और एट थाउजेंड पोर्ट पे आपको ये प्रोजेक्ट रन करवाना, ये ध्यान में रखिएगा। फिर ये डिपेंड करेगा किस पे, माई पे, कि माई हमारा सारी इस तरीके से चले, उसके बाद ही हमारा ये प्रोजेक्ट चले। तो सारी चीज़ें हमने देख ली। अब बस बात है इसको रन करने की, कंटेनर्स को बनाने की और इसको चेक करने की। कुछ एरर्स आ सकते हैं जिसको मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे फिक्स कर सकते हैं, क्योंकि डेटाबेस हम लोग में हम लोग काम कर रहे हैं तो कभी-कभी होता है कि हेल्थ चेक हमने नहीं किया है, तो ये बनने से पहले ये हमारा रन हो गया। ये कभी-कभी हो जाता है कि हमारा प्रोजेक्ट रन हो गया, तो उस केस में ये can not connect to database इस तरीके से, तो फिर हमें इसको कंटेनर को स्टॉप करके वापस से रन करना होता है, फिर वो चल पड़ता है। तो बस मतलब सारा सीक्वेंस बस चेंज होता है और कुछ नहीं। तो इसको क्लोज करते हैं और अगर कुछ एरर दूसरा आता है तो उसको देखेंगे कि क्या इशू है। सो, अभी आपको क्या करना है, रन करना है। रन करने के लिए रन करने के लिए हम लोगों को सबसे पहले Docker डेस्कटॉप, यहाँ पर आपको Docker डेस्कटॉप मिलेगा, आपने इंस्टॉल किया होगा Docker डेस्कटॉप, तो इसमें क्लिक करना है। फिर आपका ये ओपन होगा कुछ इस तरीके से और ये आपका रन होना चाहिए। देखिए यहाँ पर हमारा ये रन नहीं हो रहा। मैं क्या करता हूँ, इसको रीस्टार्ट करता हूँ। यहाँ से रीस्टार्ट पे क्लिक किया, रीस्टार्ट में क्लिक करते हैं और ये हमारा रीस्टार्ट हो गया। आपको रीस्टार्ट करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी क्योंकि मेरा बहुत पहले से ऑन था, मतलब ये डेस्कटॉप मेरा रन करता रहता है बैकग्राउंड में, इसलिए ये आइडल में चला गया था, इसलिए मेरा ये मुझे रीस्टार्ट करना पड़ेगा। देख सकते हैं वो दिखेगा इंजन रनिंग, अगर दिख रहा है तो फिर बढ़िया। अभी कोई कंटेनर नहीं है, कोई इमेज नहीं है, कोई वॉल्यूम नहीं है, वॉल्यूम तो वैसे भी यहाँ नहीं आएगा, कोई बिल्ड्स नहीं है, डेव इन्वायरमेंट कोई नहीं है, Docker स्कॉट वगैरह कुछ भी नहीं है। इसलिए आप क्रिएट करते हैं। यहाँ मैंने आपको दिखाया because यहाँ क्रिएट होगा तो आपको आके दिखेगा, प्लस आप लॉग्स वगैरह भी यहीं पर चेक करेंगे। तो यहाँ आना है और यहाँ पर आपको लिखना पड़ेगा Docker, ये इनवे के अंदर रहना जरूरी नहीं है, आप इसको हटा भी सकते हैं, बट docker compose compose और डैश एफ लिखना है। फिर आपको इस कंपोज फाइल का नाम लिखना पड़ेगा पूरा, तो यहाँ लिखें docker dash compose dash dev dash Y M L, ये फाइल का नाम हो गया। और यहाँ पर आपको देखना देना है अप, अप करना है और इसको डिटैच मोड पे करेंगे तो डैश डी हमने दे दिया। मैं काम करता हूँ, इसको इससे ऐसे इस तरीके से बड़ा कर लेते हैं और फिर इंटर की प्रेस करते हैं। देखिए ये क्या कर रहा है, ये पुल कर रहा है MySQL D B को, फिर जेंगो प्रोजेक्ट को पुल करेगा, ये तो पुल होगा नहीं, ये माई phpmyadmin को पुल करेगा। तो देखिए MySQL D B पुल हो रहा है, ये आपको पुल होता है पूरा दिखा, पूरा ग्रीन कलर से ये भर जाएगा, तो समझिए कि पूरा पुल हो गया। इसी से फिर phpmyadmin को पुल करेगा। जेंगो प्रोजेक्ट ये तो पुल होगा नहीं because इस, इस तरीके का कोई जेंगो डैश इमेज करके कोई इमेज है नहीं हमारे इस Docker हब में, तो वहाँ से कुछ भी पुल होने वाला नहीं है, जैसे मैंने आपको पहले ही बताया था। तो सिंपली हमारा क्रिएट हो जाएगा इस तरीके के एक इमेज। सो थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा आपको because इसमें आपको लंबा समय लग सकता है। पहली बार जब आप इसको रन करते हैं तो आपको ज़्यादा समय लगेगा because ये इमेज डाउनलोड करेगा, MySQL का इमेज, फिर phpMyAdmin का इमेज ये पुल करेगा। देखिए इतना इतना एम बी का ये पुल हो रहा है, तो ये जो यहाँ से पुल कर रहा है phpMyadmin पुल करेगा, जितना भी साइज़ है इसका।
उतने साइज़ का। देखिए phpmyadmin यहाँ पर आपको दिखेगा कि लेटेस्ट वाला जो है वो one eighty three M B का लगभग है। तो इसको ये पुल करेगा। अब एम डी सिक्सटी फोर है आपका या फिर थ्री एट सिक्स है, वो उस पर डिपेंड करेगा कितने का साइज़ आपका बनेगा। सो इसको वेट कीजिए और देखिए mysql हमारा पुल हो गया और ये आपको दिखेगा ये इमेज पुल हो रहा है, तो इमेज पुल आपको यहाँ पर दिखेगा, ये इमेजेस। देखिए mysql image हमारा पुल हो चुका है लेटेस्ट टैग के साथ। उसी तरीके से ये इतना एम साइज़ इतना दिख रहा है, उसी तरीके से phpmyadmin भी आपको यहाँ पर दिखेगा। तो, तो दो इमेजेस हमारे पुल होंगे कहाँ से, Docker हब से, और एक इमेज हमारे यहाँ पर क्रिएट होगा जेंगो प्रोजेक्ट वाला जो हमारा इमेज है Django डैश I M G हमने लिखा था आई थिंक उसका नाम, तो हमारा पुल होगा। तो देखिए हमारा phpmyadmin भी पुल हो चुका है, अप्रॉक्सीमेटली खत्म हो गया। देखिए चलिए हमारे दोनों ही पुल हो गया। आप यहाँ पर इन दोनों को देख पाएंगे। देखिए हम phpmyadmin आ गया। अभी ये दोबारा से आपको दोबारा से पुल नहीं करेगा। अब आप कोई अगर वापस से कंटेनर क्रिएट करते हैं जिसमें mysql या phpmyadmin आप यूज़ करते हैं सर्विस इमेजेस, तो फिर ये अभी पुल नहीं करेगा, बिकॉज ये पुल करके आपके सिस्टम में ये रख दे रहा है इतनी इतनी जगह लेकर। तो इसी इमेज को ये यूज़ कर ले, एज लॉन्ग एज आपके सिस्टम में ये इसी को यूज़ करेगा। लेकिन आप इसको डिलीट कर देते हैं तो वापस से ये फिर पुल करेगा। अभी आइए यहाँ पर और देखिए ये क्या कर रहा है। ये Docker इग्नोर फाइल को चेक करता है, फिर इसने पाइथन जो बेस इमेज है उसको ये डाउनलोड कर रहा है, देख सकते हैं। तो पाइथन का जो बेस इमेज है उसको डाउनलोड करके और उसको रन करेगा। तो सारी चीज़ें हो जाएगी। एक बार ऊपर से मैं आपको दिखाता हूँ कहाँ हमने इसको ख़त्म किया था। देखिए यहाँ पर पुल हो गया। पुल होने के बाद ये Docker डिफ़ॉल्ट दिख रहा है। फिर हमारे यहाँ पर से मेटा डेटा लोड हुआ पाइथन लेटेस्ट का, फिर Docker इग्नोर फाइल इसने लोड किया, फिर पाइथन लेटेस्ट वर्जन से हमारा ये सारा डाउनलोड हुआ। डाउनलोड होने के बाद बिल्ड कॉन्टेक्स्ट और ये वर्किंग डायरेक्टरी इसने सेट किया Docker Django setup, ये कंटेनर के अंदर हमारा सेटअप हुआ। फिर इसने कॉपी किया रिक्वायरमेंट डॉट टीएक्सटी फाइल को इस वर्किंग डायरेक्टरी के अंदर में, then P I P install को रन किया, रिक्वायरमेंट डॉट टीएक्सटी में जो भी था वो उसको इंस्टॉल कर लिया होगा। फिर कॉपी किया सारे प्रोजेक्ट फोल्डर को इस Docker के अंदर में, इस Docker Django setup folder के अंदर में, देन एक्सपोर्ट किया इमेज हमारा, जो हमारा अपना इमेज है वो एक्सपोर्ट हो गया। और हमारा जो इमेज है देख सकते हैं docker dot I O library Django I M G पे। इसको होस्ट, होस्ट, होस्ट वगैरह ये नहीं है कहीं पर भी अभी। और यहाँ पर रनिंग फोर बाई फोर दिख रहा है। इसने एक नेटवर्क क्रिएट करता है, ये डिफ़ॉल्ट नेटवर्क जो सभी कंटेनर को एक नेटवर्क में रखता है। ये मैंने बताया नेटवर्किंग वाले वीडियो पे, उसको देख लीजिएगा। तो एक नेटवर्क क्रिएट होता है, यहाँ पर से हमारा तीन कंटेनर क्रिएट हुआ है। एक कंटेनर है हमारा ये mysql underscore con, Django underscore con और phpmyadmin underscore con, और ये हमारा कंप्लीट हो जाता है। इसको सी एल एस करके क्लियर कर लीजिए। और यहाँ पर आप रन कीजिए इसमें पी एस, हम लोग पी एस रन करते हैं और यहाँ पर आपको दिखेगा कि हमारा एक mysql underscore con चल रहा है और ये अप है, अप अबाउट अ मिनट, और phpmyadmin underscore con दो कंटेनर हमारे चल रहे हैं, बट एक कंटेनर जो हमारा जेंगो वाला था वो हमारा अभी तक अप नहीं है, उस पर कुछ इशू हो जिसकी वजह से वो अप नहीं है। यहाँ पर सर्विस आपको दिख रहा होगा mysql underscore D B service है, और पीछे मैंने जो हमने यहाँ पर लिखा हुआ था नाम सर्विस में, यहाँ पर ये यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। देखिए ये हमने लिखा था सर्विस, इसमें mysql के लिए mysql underscore D B, phpmyadmin के लिए phpmyadmin लिख दिया था।
तो ये हो गया। इस तरीके से हमें यहाँ पर एक जेंगो प्रोजेक्ट करके दिखना चाहिए था सर्विस, जो कि नहीं दिख रहा है because वो रन नहीं कर रहा है इसी वजह से। हम लोग इसमें इसको क्लियर करते हैं पहले। अगर डैश ए करते हैं तो फिर यहाँ पर आपको सारे दिखेंगे, जो रन करा है वह भी, जो रन नहीं, देखिए स्टेटस का एग्जिटेड दिख रहा है, एग्जिटेड दिख रहा है, तो एग्जिट हो चुका है, ये रन नहीं कर रहा है। इस पर कुछ ना कुछ एरर आया होगा जिसकी वजह से ये हमारा एग्जिट हो गया, वरना ये रन करते रहना चाहिए था। जैसे ये दो चीज़ें रन कर रही है, MySQL और phpMyAdmin हमारा रन हो रहा है, लेकिन हमारा जेंगो कौन रन नहीं हो रहा, रन नहीं हो रहा तो हमारा ये प्रोजेक्ट हम लोग देख नहीं पाएंगे, because वो Python manage dot py run server हमारा रन करते हुए रहना चाहिए, तभी तो हमारा प्रोजेक्ट चलेगा, वरना नहीं चलेगा। तो एग्जिट हो चुका है ऐप नॉर्मली। देखते हैं कि क्या इशू है, इसके लिए हमें लॉग चेक करना पड़ेगा। इसको सी एल एस कर लेते हैं और आइए यहाँ पर देखिए आपको इमेजेस में तीन इमेजेस दिख जाएगी। अभी एक MySQL phpMyAdmin, ये तो दो पहले से था, एक जेंगो इमेज हमारा नया क्रिएट हुआ है, ये लेटेस्ट टैग के साथ हमारा क्रिएट हुआ है, ये एक जी बी का लगभग। वॉल्यूम में आपको कुछ नहीं दिखेगा और बिल्ड्स यहाँ पर आपको एक दिखेगा जो कि कंप्लीटेड है। डेव एनवायरनमेंट में आपको कुछ नहीं दिखने वाला है। यहाँ पर कोड में आते हैं और यहाँ पर देखेंगे आप, यहाँ पर आपको एक MySQL underscore data जो हमने यहाँ पर वॉल्यूम बनाया था हमारे होस्ट में, होस्ट से ये हमारा है, ये हमारे होस्ट में रहेगा हमारा जो भी डेटा रहेगा वह, तो उस वह है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि न्यू डीबी करके आप एक, आप एक नया डेटाबेस क्रिएट हुआ है। कोई टेबल्स वगैरह नहीं है उसमें, बट है हमारा डेटाबेस क्रिएट हो चुका है। तो ये हमारा सारा डेटा यहाँ पर रहेगा, जो भी डेटाबेस में काम करेंगे वो, तो ये हमारा लॉस्ट नहीं होगा। इवन कंटेनर हमारा डाउन हो जाए, रिमूव हो जाए, फिर भी हमारे पास ये रहेगा। इसको वापस हम लोग इस तरीके से कर देते हैं और आइए देखते हैं कि क्या एरर है जिसकी वजह से हमारा जेंगो का ये जो कंटेनर है ये नहीं चला है, जेंगो अंडरस्कोर कॉन। चलिए देखते हैं। सो यहाँ पर आना है और कंटेनर में जाना है, कंटेनर्स में, और यहाँ पर देखिए आपको ये दिख रहा है ऑरेंज कलर में दिख रहा होगा, I hope ये ऑरेंज कलर ही है। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको तीन यहाँ पर दिखेगा कंटेनर या तीन सर्विसेज कह लीजिए। तो MySQL underscore cone ये हमारा रन कर, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये इसका लॉग देख पाएंगे और ये यहाँ पर कह रहा है कि आपका ये रन कर रहा है। अच्छा देखिए रेडी फॉर कनेक्शन, तो ये तो ठीक है, इसमें कोई इशू नहीं है। अगर आप MySQL में काम करना चाहते हो तो यहाँ ये एक्सैक्ट में यहाँ पर क्लिक करके इसमें लॉग इन कर सकते हैं। मैं चाहूँ अगर यहाँ पर MySQL dash P, तो यहाँ रूट पासवर्ड डाल के मैं इसमें लॉगिन कर सकता हूँ। फिर मैं यहाँ से शो, I hope कि आपको दिख रहा होगा, ये जूम करने का मुझे आइडिया नहीं कि जूम कहाँ से होता है। अगर आप इसको एच डी में देखेंगे आपको दिखेगा, या फिर मेरी बातों को सुन लीजिए। शो डेटा बेसिस और सेमीकोलन, देखिए आपको डेटाबेस वगैरह, मतलब MySQL में जो भी काम करते हो आप यहाँ से कर सकते हैं। अगर आपको करना है मैनुअल काम उस केस में इसको करते हैं एग्जिट और तो करते हैं क्लियर। ये क्लियर नहीं रहता क्या? ये क्लियर लगता है, नहीं रहता। सो ऐसा चाहिए। सो ये हो गया। अभी हम लोग लॉग यहाँ से चेक कर सकते हैं और एग्जैक्ट मैंने आपको बता दिया कि आप यहाँ से देख सकते हैं, यहाँ से क्लियर होगा ये क्लियर टर्मिनल वही। सो ये है, इसको भी क्लियर कर देते हैं because हमें दिख गया कि हाँ ये सब बढ़िया तरीके से काम करती है, ये टर्मिनल भी क्लियर कर देते हैं। इसका लॉग जब आएगा अब नया नया लॉग आएगा। तो MySQL हमारा चल रहा है, phpMyAdmin दिखाता हूँ मैं। phpMyAdmin का यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इसका लॉग आपको दिखेगा और ये भी भली भांति रन कर रहा है और इसका एग्जैक्ट में कुछ रन करना है नहीं, देखिए आइए दिखाऊँ मैं। तो ये हो गया, इसको बैक करते हैं और हमारा जो प्रॉब्लम है वो है जेंगो अंडरस्कोर कॉन में, जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो इसमें क्लिक करना है, इस इमेज इस पर क्लिक कीजिए, ये एग्जिट हो चुका है, आपको एग्जिटेड दिख रहा होगा। अभी यहाँ पर देखिए लॉग्स में आपको दिख रहा है कि can not connect to server on host. ये यहाँ लोकल होस्ट पहले यहाँ लोकल होस्ट था नॉर्मली, बट हमने होस्ट अपना दिया हुआ है अब खुद का, तो ये कह रहा है कि इस होस्ट पे ये कनेक्ट नहीं कर पा रहा है, जबकि सब कुछ हमारा सेटअप ठीक है जहाँ तक मैं समझता हूँ। तो एग्जैक्ट में आते हैं यहाँ पर, लेकिन यहाँ पर भी हमारा ये कमांड रन नहीं कर पाएगा, बिकॉज जब तक रनिंग नहीं होगा तब तक यहाँ पर हम लोग कोई कमांड रन नहीं कर सकते। हम लोग क्या करते हैं, इसको मैनुअली रन करते हैं। तो वापस से यहाँ पर आइए, यहाँ पर आइए और यहाँ पर क्लिक करना पड़ेगा। और देखिए ये हमारा एग्जिट है, ये सब स्टॉप करने के लिए, बट ये हमारा प्ले करने के लिए, स्टार्ट करने के लिए। तो यहाँ पर क्लिक करते हैं और वापस इसको मैनुअली रन करते हैं। देखिए मैं मैनुअली रन कर रहा हूँ मैं, यहाँ पर मेक माइग्रेशन चल रहा है, अब माइग्रेशन चलेगा, मतलब मेक माइग्रेशन चला, फिर माइग्रेट चला, और अभी देखिए हमारा ये रन हो गया। अब कोई इशू नहीं है, अभी ये रन हो रहा है। तो बस एक बार आपको मैनुअली यहाँ पर आके इसको स्टार्ट करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि वो थोड़ा सा हेल्थ चेकअप नहीं हुआ इसी वजह से। अभी तीनों का तीनों रन कर रहे हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और यहाँ पर आपका प्रोजेक्ट अब जो कुछ भी रहेगा वह प्रोजेक्ट आपका चल पड़ेगा। तो कैसे चेक करेंगे, चेक करने के लिए आपको चेक करने के लिए आपको क्या करना है, आप यहाँ पर लोकल होस्ट या फिर 127 भी आप इसमें जा डाल सकते हैं, एक सौ सत्ताईस दशमलव जीरो दशमलव दशमलव क्या होता है वन, इतना ही होता है ना। फिर एट थाउजेंड पे हमारा जेंगो का प्रोजेक्ट है तो वो हमारा रन कर रहा है। आप इसमें स्लैश एडमिन करके और एडमिन में भी जा सकते हैं। इस तरीके से अगर आपको अपना phpmyadmin access करना है तो लोकल होस्ट और ये एटी एटी पोर्ट पर हमने दिया था एटी एटी, तो यहाँ पर आपको phpmyadmin चलेगा। इसमें आपने यूज़र नेम दिया था राजेश, एक क्रिएट किया था और उसका पासवर्ड था hello one two three four five six, तो उससे आप लॉगिन भी कर सकते हैं या फिर आप रूट यूजर से भी लॉगिन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको नीड भी दिख जाएगा, तो सारे टेबल्स यहाँ पर जनरेट होकर दिख जाते हैं। अब यहाँ ब्लॉग अंडरस्कोर पोस्ट जो हमने एक मॉडल बनाया था उस पर कोई डेटा नहीं है, अब डेटा इंसर्ट कर सकते हैं अपने phpmyadmin से, बट यहाँ पर आपका कोई सुपर यूजर क्रिएट नहीं है। तो सुपर यूजर क्रिएट कैसे करेंगे, सुपर यूजर आप यहाँ से क्रिएट कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर आते हैं और यहाँ पर क्लिक करते हैं एग्जैक्ट में, अब यहाँ से आप कोई कमांड रन कर सकते हैं, जैसे Python manage dot P Y create super user, इस तरीके से आप रन करके और सुपर यूजर क्रिएट कर सकते हैं। बट यहाँ से करने के बजाय मैं आपको दिखाता हूँ कि टर्मिनल से कैसे कर सकते हैं। अपने टर्मिनल से यहाँ पर आने की आपको बार बार आवश्यकता नहीं पड़ेगी, आप यहाँ आइए और यहीं से आप कर सकते हैं। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे होता है। और साथ ही देखिए कि आप अपने वर्किंग डायरेक्टरी को कैसे एक्सेस कर सकते हैं। उसके लिए आपको यहाँ आना है और यहाँ पर लिखना है एक्सैक और फिर सर्विस का नाम। तो मैं पी एस पहले कर लेते हैं, जिससे आपको सर्विस का नाम दिख जाएगा। देखिए हमें इस वाले सर्विस पे जाना है, जेंगो प्रोजेक्ट वाले सर्विस पे। तो आपको लिखना है यहाँ पर, इसको करते हैं क्लियर सी एल एस, और यहाँ पर लिखना है एक्सैक और सर्विस का नाम क्या था, जेंगो अंडरस्कोर प्रोजेक्ट। और यहाँ पर बैश, ये बैश हमें देता है, इंटर की प्रेस कीजिए और ये बैश देखिए हम लोग इंटर करके रूट यूजर के साथ अपने प्रोजेक्ट फोल्डर के अंदर में। आप यहाँ पर एल एस करेंगे तो आपको सारा जो भी कुछ भी यहाँ पर है वह सारा यहाँ दिख जाएगा। यहाँ पर आप कोई काम करते हैं, जैसे मैं यहाँ पर एम के डी I R करके एक डेमो फोल्डर बनाता हूँ, ये फोल्डर मुझे यहाँ भी दिखने को मिलेगा। या फिर अगर मैं यहाँ कोई फोल्डर बनाता हूँ, जैसे मैं यहाँ पर बनाता हूँ डेमो वन का फोल्डर बनाया, ये फोल्डर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, डेमो वन देखिए देखने को मिलेगा। तो जो काम आप अपने कंटेनर के अंदर करेंगे वो आपको यहाँ पर मिलेगा, और जो काम आप यहाँ करेंगे आपको कंटेनर के अंदर मिलेगा, because हमने इस तरीके से इसको यहाँ पर लिखा हुआ है, वॉल्यूम में मैप करके दिया हुआ है। तो कोड आप यहाँ पर करते हैं, लेकिन आपका असर वो कंटेनर के अंदर में होता है, रन आपका कंटेनर के अंदर ही और आपका प्रोजेक्ट। तो मैं कह रहा था कि आप कैसे सुपर यूजर क्रिएट करेंगे। सुपर यूजर क्रिएट करने का तरीका बिल्कुल सेम है। आप यहाँ पर पाइथन, चूँकि आप यहाँ पर मैनेज डॉट पी वाई पे एक्सेस कर सकते हैं, देखिए यहाँ पर आपको देखिए मैंने पी वाई, अब यहाँ पर रन कर सकते हैं Python manage dot P Y create super user, enter key press कीजिए और एडमिन हमने दिया admin at admin dot com और पासवर्ड भी एडमिन दे दिए थे, ये भी पासवर्ड दे दिया, मोबाइल इंटर की प्रेस किया और ये हमारा क्रिएट हो गया सुपर यूज़र। अब आप यहाँ से इसमें एक्सेस ले सकते हैं। तो यहाँ पर आइए, लिखिए एडमिन और यहाँ पर एडमिन इंटर की प्रेस कीजिए, ये लॉगिन हो जाएगा। देखिए आपको पोस्ट, यहाँ से आप कोई पोस्ट क्रिएट करना हो कर सकते हैं। फर्स्ट टाइटल स्लग में कुछ भी दे दिया, सेव में क्लिक किया, देखिए ये सेव हो गया। आप इसको यहाँ पर आकर देख भी सकते हैं, आपका डेटाबेस में सेव हो गया होगा। Okay, so log in log out करके आप इसको वेरीफाई कर सकते हैं, आपका डेटा रहेगा। और ये सारा कुछ जो है आपको यहाँ पर परसिस्टेंट मिल जाता है आपका, because आपने अपने आपने एक वॉल्यूम क्रिएट किया हुआ है। देखिए यहाँ पर न्यू डीबी के अंदर में सारे टेबल मिल जाएंगे और यहाँ से आप इसको इस तरीके से, ये तो व्यू नहीं हो रहा, बट अगर कोई प्लगइन होगा तो जो व्यू करके दे तो यहाँ से आप उसको डेटा को भी देख सकते हैं। तो दोस्तों ये है पूरा सेटअप जेंगो का docker के साथ सेटअप। अभी मैं इसको एग्जिट करता हूँ, ठीक है, इसको करते हैं एग्जिट। ऐसे एग्जिट करके आप इससे बाहर आ सकते हैं, यानी कि अपने विंडोज़ में आ सकते हैं। पहले हम लोग लिनक्स के टर्मिनल में थे, अब हम लोग विंडोज़ के टर्मिनल में आ गए हैं। अभी एक चीज़ और देखिए कि मान लीजिए कि मैं, मैंने काम किया आधा, अपना आज का काम किया, आज का काम मेरा खत्म, अब मैं जो कल काम करना है तो मैं कैसे इसको बंद करूँगा और फिर से शुरू करूँगा वो देख लीजिए। तो मैं इसको क्लोज करता हूँ, सभी को क्लोज किया, कंटेनर आपको सारे स्टॉप करने हैं और docker डेस्कटॉप को बंद करना है, तभी तो सिस्टम टर्न ऑफ होगा ना, लैपटॉप टर्न ऑफ होगा। तो कंटेनर में आना है और यहाँ पर आपको स्टॉप करने का बटन मिलता है। आप यहाँ से स्टॉप कर सकते हैं या फिर आप कमांड लाइन से करना चाहें तो यहाँ से भी कर सकते हैं। आपको लिखना है ये स्टॉप, यहाँ पर स्टॉप लिख के इंटर की प्रेस कीजिए और ये हर एक कंटेनर को ऑटोमेटिकली आपके लिए स्टॉप कर देगा। देखिए स्टॉप हो गया, यहाँ से स्टॉप हो गया, आप यहाँ पर जाके वेरीफाई कर सकते हैं, सारा एग्जिट आपको दिखेगा। फिर स्टॉप हो गया ये। अब इसको आप सिंपली इसको क्लोज़ कीजिए और यहाँ से आप इसको भी क्लोज़ कर सकते हैं और फिर इसको आप जब कोडिंग करना तो फिर से वापस आना है और इसको स्टार्ट करना है। स्टार्ट करने के लिए पहले तो आपको docker डेस्कटॉप वापस से यहाँ पर रन करना पड़ेगा, because ये रन होना चाहिए बैक बैकग्राउंड में, ये इंजन आपका रनिंग में होना चाहिए। ये रन करेगा, आप यहाँ पर आके स्टार्ट कर सकते हैं क्लिक करके, या फिर आप अगर कमांड लाइन से करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको सिंपली आके और स्टार्ट लिखना है, इंटर की प्रेस कीजिए और ये आपका स्टार्ट हो गया। और यहाँ पर आके इसको वेरीफाई कीजिए कि यहाँ पर अभी आपका कंटेनर भी स्टार्ट हो गया, लेकिन ये दो ही रन कर रहा है, वही सेम इसमें भी कनेक्शन बना नहीं पाएगा because ये हेल्थ चेक नहीं कर रहा है, इस वजह से ये इशू हो रहा है। आप वापस इसको एक बार यहाँ से रन कर लीजिएगा, इस तरीके से स्टार्ट कीजिएगा तो फिर ये आपका सही तरीके से रन करेगा। ओके, देखिए आपका ये रन कर रहा है। यहाँ पर आके एक बार आपको रन कर लेना है। मैं हेल्थ चेकअप का कोड इसमें लिख लिख देता हूँ जिससे कि आपको ये प्रॉब्लम नहीं होगी, बट उससे पहले ये हमारा कंटेनर तीनों ही रन कर रहा है, तो यहाँ पर आके आप इसको वेरीफाई कर सकते हैं। इसमें रिफ्रेश कीजिए, देखिए अभी अब आपका ये चल रहा है और आपका MySQL भी भली भांति चलेगा। तो हमें उसको फिक्स करने के लिए हो सकता है कि आपका ये ये एरर ना आए, ठीक है, आपका रन कर जाए अच्छे तरीके से। ये हो सकता है कि स्पेसिफिक हो किसी चीज़ से, लेकिन सबको नहीं आएगा ऐसा मैं मैं मानता हूँ। तो अगर आपको नहीं आता तो फिर आपको ये आगे काम करने की आवश्यकता नहीं, आप अपना काम जैसे नॉर्मल कर सकते हैं वैसे करते रहिए। लेकिन जिसको ये एरर मिल रहा है, मतलब जिसको ये प्रॉब्लम हो, इशू हो रही है कि आपको बार बार जाकर वहाँ पर रन करना पड़ रहा है वापस से कंटेनर को, जेंगो वाले प्रोजेक्ट कंटेनर को, तो उस केस में आपको क्या करना है, पहले स्टॉप कर लेना है सारा जो कंटेनर है वह, इसको स्टॉप कीजिए। वैसे तो मेरा सारा स्टॉप है, फिर भी मैंने स्टॉप कर लिया। अभी हम लोग इसमें हेल्थ चेक का कोड लगाएंगे। सो, वैसे डाउन करके अप करना पड़ेगा फिर से, because आप इसमें चेंजेस कर रहे हैं, मगर करेंगे उसको। पहले इसमें इसमें कोड लिख लेते हैं। तो वॉल्यूम के नीचे यहाँ पर आइए और यहाँ पर हमें हेल्थ चेक करके ये लगाना पड़ता है। एग्जीक्यूटेबल, एग्जीक्यूटेबल में हम लोग सी एम डी लिखेंगे। यहाँ पर सी एम डी एक कमांड हम लोग रन करेंगे और ये क्या करेगा, ये पिंग करेगा सिर्फ। So MySQL admin, MySQL admin, then यहाँ पर कॉमा देना है, लिखिए पिंग। Then यहाँ होस्ट के लिए डैश एच हमने दिया, फिर लोकल होस्ट हमने होस्ट दे दिया और यहाँ पर यूज़र नेम रूट हमने दिया, पासवर्ड हमने रूट दिया हुआ, तो डैश यू करके रूट दिया, डैश पी करके हमने रूट दे दिया, यानी कि रूट का यूज़र नेम और पासवर्ड दिया। इंटरवल में आप इसको एक मिनट या तीस सेकंड है तो इसको आप थोड़ा सा कम कर दीजिए, मैं इसको दस सेकंड कर देता हूँ। और टाइम आउट हम लोग यहाँ पर तीन सेकंड नहीं, तीन सेकंड नहीं, तीन सेकंड, ये तीस कितना था, ये तीस सेकंड था, दस सेकंड कर देते हैं। और इन रीट्राई हम लोग फाइव टाइम्स रहने देते हैं और स्टार्ट पीरियड हम लोग थर्टी सेकंड इसको रहने देते हैं। इसके बाद हमें यहाँ नीचे आना है, हमारे जो जेंगो का जेंगो प्रोजेक्ट वाला कंटेनर, कंटेनर जेंगो कौन है जो स्टॉप हो रहा है उसमें आना है। और यहाँ पर आपको ये चेंज करके यहाँ पर लिखना है MySQL underscore D B, जो सर्विस का नाम था वह देना है, यहाँ पर कॉलन देना है। Then यहाँ से आपको कंडीशन, कंडीशन और कंडीशन में देना है सर्विस हेल्दी। इसको सेव कीजिए। सेव करने के बाद आप सिंपली इसको आपको डाउन करना पड़ेगा, जो भी आपका कंटेनर अभी बना है उसको सबको डाउन करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे सिंपली डाउन, docker compose जो फाइल का नाम है वह लिखा, डाउन में इंटर की प्रेस किया, ये सारा हमारा रिमूव कर रहा है, देख सकते हैं रिमूव कर रहा है। आप यहाँ पर आके देखेंगे तो ये कंटेनर आपका सारा गायब हो गया, बट आपके इमेजेस यहाँ पर बनी हुई हैं। तो हमें बस हमने हमने बस इमेजेस रखा, कंटेनर बस हटाया, बट हम लोग इसी इमेज के साथ इस कंटेनर को वापस से बना लेंगे। उसके हमें बस अप करना है, ये डाउनलोड वगैरह कुछ करेगा नहीं, जल्दी से क्विकली हो जाएगा। यहाँ पर आना है, लिखना है अप और इंटर की प्रेस। और देख सकते हैं अभी मैंने इसको डिटैच मोड पे नहीं किया था, मैंने इसी सिर्फ अप किया था यहाँ देखने के लिए कि एरर आ रही है। यहाँ कोई भी एरर नहीं आ रहा, आप देख सकते हैं आपका ये सर्वर सही तरीके से रन कर रहा है। और अगर आप यहाँ पर आके देखेंगे तो ये आपका परफेक्टली रन करेगा। देखिए रन कर रहा है यहाँ भी और यहाँ भी। और आपको इसमें डेटा भी देखने को मिल जाता है कि डेटा हमारा एज it is बना हुआ है। इसको रहने दीजिए। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं। वैसे अभी लॉगिन करना पड़ेगा वापस से। राजेश लिखा hello one two three four five six, login में क्लिक करते हैं, ये लॉगिन हो गया, वापस आपको डेटा दिख रहा है। सो ये हो गया। अभी इसको स्टॉप करते हैं यहाँ पर। ये Docker डेस्कटॉप में मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखिए तीनों को तीनों हमारे सर्विसेज अब रन कर रहे हैं, अब कोई इशू आपको हो रहा है, है नहीं। सो इसको करते हैं कंट्रोल सी प्रेस किया, ये हमारा कंटेनर सारा स्टॉप हो रहा है। और इसको करते हैं सी एल एस, और इसको डिटैच मोड पे ओपन करते हैं, डी मोड पे, ये बैकग्राउंड में हमारा रन करेगा। सो आप डैश डी करते हैं, वैसे ये करने की आवश्यकता नहीं थी, हम लोग स्टार्ट करते हैं तो भी काम होता, बट यहाँ पर दिख रहा है कि ये हेल्दी है और ये सब कुछ दिख रहा है। वापस आते हैं यहाँ पर और देखिए हमारा ये रन हो रहा है, ठीक है, तीनों का तीनों ही रन हो रहा है, कोई इशू नहीं है अब, और आप इसको वेरीफाई कर सकते हैं। सो ये हेल्थ चेकअप आपको तभी करना है जब आपका ये एरर आए। अगर एरर नहीं आ रहा है, मतलब आपका कंटेनर अगर इस तरह से नॉर्मली अगर बंद नहीं हो रहा, जो एरर आ रहा था हमें MySQL पे, तो नहीं आ रहा तो फिर नहीं करना है, इसलिए मैंने इसको आपको बाद में दिखाया है कि एरर आ रहा है तो करना है, वरना करने की आवश्यकता नहीं। तो दोस्तों यही है। अभी एक और मैं आपको दिखा दूँ थोड़ा सा कोड लिख के यहाँ पर, तो ब्लॉग में आते हैं, मॉडल में आते हैं, और यहाँ पर एक और मैं एक आपको और मॉडल क्रिएट करके दिखाता हूँ। मॉडल में यहाँ पर आते हैं और लिखिए लाइक, और लाइक में यहाँ पर लिखते हैं यूज़र, ऐसे बस लिख दे रहा हूँ, और नंबर, नंबर सिर्फ यूज़र लिखते हैं बस। ये लिखा, सेव किया। अभी ये हमें एक नया मॉडल क्रिएट करके दे देगा। इसको आप एडमिन पे देखना चाहें तो आप यहाँ पर रजिस्टर कर सकते हैं, बट मुझे करने का आवश्यकता नहीं, मैं आपको MySQL से दिखा दूंगा बस। ये किया, ये करने के बाद आप इसको रन कैसे करेंगे, मेक माइग्रेशन माइग्रेट करना, पहले यहाँ पर देख लेते हैं कि ये आया है क्या। यहाँ पर एक बार रिफ्रेश करते हैं और यहाँ पर आपको अभी नहीं दिख रहा, इसको मेक माइग्रेशन और माइग्रेट करना पड़ेगा। कैसे करेंगे, सिंपल सा तरीका आप यहाँ से भी कर सकते हैं। यहाँ पर आपको आना है और यहाँ जेंगो इमेज पे आना है और यहाँ एग्जैक्ट में आके यहाँ पर मेक माइग्रेशन कीजिए। तो मैं यहाँ एक आपको यहाँ से दिखाता हूँ, देखिए यहाँ से आप Python manage dot P Y make migration enter की प्रेस कीजिए और देखिए हमारा मॉडल लाइक हमारा हो गया। फिर पाइथन मैनेज डॉट पी वाई और माइग्रेट करना है, इंटर की प्रेस करते हैं और देखिए हमारा माइग्रेट भी हो गया। अब हमें यहाँ पर ये दिख जाएगा, तो यहाँ आना है, इसको कीजिए रिफ्रेश, तो देखिए ब्लॉग लाइक करके एक हमें नया दिख जाता। या फिर आप एग्जैक्ट का यूज़ करके अपने टर्मिनल में भी अपना रूट एक्सेस करके और यहाँ से भी कर सकते हैं। इसमें आपको सुपर यूजर क्रिएट करके दिखा था बिल्कुल वैसे ही। सो दोस्तों ये पूरा का पूरा सेटअप है जेंगो का, अगर आप करना चाहते हैं Docker में। ये हमारा विंडोज़ में कोड हम लोग विंडोज़ में लिख रहे हैं जैसे कि अभी आपने देखा, बट ये हमारा रन हो रहा है कहाँ पर, हमारे कंटेनर के अंदर अंदर में। ये पूरा कोड आपको गिटहब में मिल जाएगा, वहाँ से आप इस कोड को, ये जो फाइल है में भी आपको चाहिए हो तो आप इसको एक्सेस कर सकते हैं। मेरे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया, SUBSCRIBE कर लेना। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।